So hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So class twelfth के इस स्पेशल एग्जाम बैच में आप सभी का स्वागत है और हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव, मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर फाइव और इसका नाम है कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी। सभी बच्चों को क्लियर है एकदम स्क्रीन, अच्छे से विजुअलाइजेशन मिल रहे हैं मिल रहे हैं? ओके, तो देखिए सबसे पहले इस चैप्टर में हमें दो पार्ट पढ़ने हैं। पहला पार्ट है बेटा कंटिन्यूटी का और सेकंड पार्ट है डिफरेंशिएबिलिटी का। हम पहले कंटिन्यूटी को जानने की कोशिश करेंगे, बाद में हम डिफरेंशिएबिलिटी देखेंगे कि क्या होता है, क्योंकि पहले हमें कंटिन्यूटी समझना है। देखिए मैथ्स में फंक्शन का मतलब होता है the relation between dependent variable y and independent variable x. जब आप किसी ग्राफ को प्लॉट करते हैं, इसका मतलब जब आप किसी फंक्शन को प्लॉट करते हैं तो आप y और x के बीच में रिलेशनशिप को दिखाते हैं। तो क्या आप इस ग्राफ को बिना पेन उठाए ड्रॉ कर सकते हैं? यदि आप किसी ग्राफ को, किसी फंक्शन को ग्राफ पेपर में बिना पेन लिफ्ट किए बना सकते हैं, इसका मतलब वो फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। जैसे आपके सामने यहाँ पर ये फंक्शन कंटिन्यूअस दिखाई दे रहा है। कहाँ से कहाँ तक दिखाई दे रहा है? सपोज इसकी डोमेन ए है, ए से लेके बी, तो आप लिखेंगे x belongs to open interval a to b, the given function is continuous. Okay, in this domain fx is continuous. Yes, but यदि मैं एक फंक्शन और बनाता हूं और आपको दिखा रहा हूं कि ये फंक्शन किस तरीके का है, आप देखिए ये यहां तक आ गया, इसके बाद ये यहां तक आ गया। क्या आप ऐसे फंक्शन को बिना पेन लिफ्ट करे, बिना पेन उठाए बना सकते हैं? बताइए। नहीं बना सकते हैं, बिकॉज ये जो पॉइंट है, ये point suppose x equal to c, इस पर ये फंक्शन टूटा हुआ है। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो देखिए ये इस पॉइंट पर ये टूटा हुआ है, टूटा है ना बेटा? So this is point of discontinuity. यहाँ पे जो सी पॉइंट है ये कहलाएगा, this point is called point of discontinuity.
अभी तो ग्राफिकली मैंने देख लिया, बट हमको अब जो क्वेश्चन रहेगा वो एल्जेब्रिक फॉर्म में दिया रहेगा और एल्जेब्रिक फॉर्म में हमें पता करना पड़ेगा कि कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है। ओके, तो हम कैसे पता करेंगे कि कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है? तो जैसे मैं आपसे एक प्रैक्टिकल सिचुएशन की बात करूँ कि ये मान लीजिए ये आपके स्कूल के जाने के डेज हैं, एक्स में आप स्कूल के डेज काउंट हो रहे हैं, डे वन से लेके वन टू थ्री ऐसे बीच में मान लीजिए कोई पाँच तारीख आप यदि स्कूल जा रहे हैं एवरी डे, तो आप यह ये मान के चलिए आप कंटिन्यू हैं, ये आपका एक कंटिन्यूटी का ग्राफ बन गया। बट मान लीजिए यदि आप किसी दिन नहीं आए थे तो एज ए टीचर मैं क्या करूँगा, मान लीजिए ये ग्राफ है, ये ग्राफ है, <clears throat> तो इस दिन आपकी वैल्यू यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, इसकी वैल्यू आपकी प्रेजेंट नहीं है फाइव पर, मतलब पर्टिकुलरली इस तारीख को या इस वैल्यू पर आपका एब्सेंट है, ठीक है। तो आपकी जो वैल्यू मिलेगी y की आउटपुट, आप नहीं बता सकते हैं कि इस पॉइंट पे आपका आउटपुट वैल्यू कितना मिलेगा। देखिए इस पॉइंट पे आपका आउटपुट जज नहीं किया जा सकता है, इसके पहले किया जा सकता है, इसके बाद में किया जा सकता है, बट इस पॉइंट पर आपका आउटपुट समझ में नहीं आएगा because आपकी वैल्यू ही प्रेजेंट नहीं है। बोलिए यस कि नो, ठीक है ना। सो फाइव जो रहेगा वो क्या कहलाएगा बेटा, पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी कहलाएगा। अब हम बात करते हैं कि कंटिन्यूटी को चेक कैसे करते हैं, हाउ टू चेक कंटिन्यूटी, जो अपना मेन टॉपिक है। How to check continuity of a function at a point. बेटा एक पॉइंट पर किसी कंटिन्यूटी, किसी फंक्शन की कंटिन्यूटी कैसे चेक करेंगे? जैसे मान लीजिए कि ये मेरा डोमेन x है, ये मेरा डोमेन y है और मेरे पास कोई फंक्शन u जा रहा है, मुझे इस पॉइंट पर suppose x equal to c पर इसकी कंटिन्यूटी चेक करनी है। तो आप इसको मान के चलिए कि ये आप हैं, तो मैं पूछना चाहता हूं कि बेटा आप बताइए आप प्रेजेंट थे या नहीं थे, आप लगातार स्कूल आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसके एक आगे का पॉइंट ले लूंगा। आगे का जो पॉइंट होता है वो कहलाता है C plus H, यानी C से थोड़ा सा ज़्यादा, और जो पीछे का पॉइंट कहलाता है बेटा वो कहलाता है C minus H, मतलब पॉइंट से बहुत ही थोड़ा सा कम, और C plus H मतलब उस पॉइंट से थोड़ा सा ज़्यादा।
और सी जो होता है that is called point of investigation, जिस पर आपको कंटिन्यूटी एस्टिमेट करनी है कि कंटिन्यूटी निकालनी है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है। तो बेटा आपको यहाँ पे तीन काम करने पड़ेंगे अगर आप किसी पॉइंट पर कंटिन्यूटी चेक करना चाहते हैं तो। सबसे पहले आपको c माइनस एच पर वैल्यू निकालनी पड़ेगी। बेटा c माइनस एच पर वैल्यू निकालना कहलाता है लेफ्ट हैंड लिमिट एस्टिमेट करना। So this is called estimation of left hand limit. Clear हुआ? It is called L H L. ये कहलाता है एल एच एल, क्योंकि सी के जस्ट पहले एच है, तो एच इज अ एक हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है कि हम सी के जस्ट पीछे वैल्यू ले रहे हैं, तो ये कहलाता है लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करना। इसी तरीके से हम राइट हैंड लिमिट फाइंड करेंगे, c plus h. So this is called estimation of right hand limit. थोड़ा सा एलेवेंथ क्लास का कंसेप्ट लगेगा बेटा यहाँ पे लिमिट का। So this is called R H L. And finally हम सी से वैल्यू पूछेंगे कि तुम्हारी वैल्यू क्या आई है। मान लीजिए यहाँ पर तीनों की वैल्यू आ रही है के, एक कांस्टेंट कोई नंबर आया, पाँच आ गया, छः आ गया, कुछ भी आ गया। मतलब यदि पॉइंट सी पर left hand limit equal to point C पर right hand limit equal to point C पर फंक्शन की वैल्यू, अगर तीनों चीजें आपको इक्वल मिल रही हैं, then you can say that your function is continuous. Our function is continuous at x equal to c. समझ में आया बेटा? हाँ, हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस है x इक्वल टू सी पर। हम्म, अगर आपकी वैल्यू जो है तीनों वैल्यू इक्वल मिल रही है, इसका मतलब आप कह सकते हैं कि your function is continuous at x equal to c. क्योंकि देखिए यदि मैं इस पॉइंट की बात करूं तो आप समझिए इस चीज को, यदि तीनों पर मैं आउटपुट दिखाऊं आपको तो देखिए तीनों के आउटपुट, इस पॉइंट सी पर भी आउटपुट ऑलमोस्ट यहां पे मिल रहा है। सपोज ये वैल्यू के है, अगर मैं सी के जस्ट आगे बहुत ही पास में कोई फंक्शन की वैल्यू निकालूं तो वो भी के पे ही मिलेगा, और सी के जस्ट पीछे जस्ट पहले मैं फंक्शन की वैल्यू निकालूं तो के पे मिलेगा। बोलो यस कि नो? देखो बेटा, सी के आगे निकालो चाहे पीछा पीछे निकालो, सब वैल्यू आपको के पर मिल रही है। इसका मतलब ये फंक्शन कंटिन्यूअस है x इक्वल टू के पर, x इक्वल टू सी पर। क्लियर?
हम्म। तो एक तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा है, यदि आपकी भाषा में समझा जाए कि आप किसी दिन स्कूल गए तो मैंने तीन लोगों से पूछा, एक शानवी की दाएँ तरफ़ वाली फ्रेंड से that is called left hand limit right hand limit Sanvi की बाएँ तरफ़ वाली फ्रेंड से, आपका नाम करेक्ट कर लूँ मैं, क्या है नाम बेटा आपका? sanchari, ओके तो sanchari की राइट हैंड फ्रेंड से पूछा, लेफ़्ट हैंड फ्रेंड से पूछा और खुद मैंने आपसे पूछा कि बताइए, कल पहले लेफ़्ट हैंड वाली से मैंने पूछा कि क्यों भाई बताइए इस पॉइंट पे कौन आया था, तो मैंने sanchari के लेफ़्ट हैंड वाले स्टूडेंट से पूछा तो मैंने लेफ़्ट हैंड उसने कहा कि सर यहाँ पे sanchari बैठी हुई थी। फिर मैंने राइट वाले से पूछा कि क्यों भाई इस पोजीशन में कौन बैठा हुआ था, तो उसने भी कहा कि सर sanchari बैठी हुई थी। फिर मैंने खुद sanchari से पूछा कि क्यों भाई sanchari इस जगह पे कौन बैठा हुआ था, उसने कहा सर मैं ही बैठी थी। तो इसका मतलब तीनों की वैल्यू मैच हो रही, इसका मतलब यहाँ पे फ़ंक्शन कंटिन्यूअस है। क्लियर बेटा? हाँ, तो यदि तीनों वैल्यू आ जाए तो फ़ंक्शन आपका एट अ पॉइंट कंटिन्यूअस है। बट एक केस इसमें यह भी हो सकता है जिसमें फ़ंक्शन कंटिन्यूअस ना हो। देखिए कैसे, ये देखिए थोड़ा और ऊपर बना देता हूँ। ये मान लीजिए हमारा ये पॉइंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, ये देखिए ये सी पॉइंट है जिस पर हम अपनी लिमिट को इन्वेस्टिगेट करना करना चाहते हैं। Suppose this point is C. C के जस्ट पीछे मैं वैल्यू निकाल रहा हूं, एस्टिमेट कर रहा हूं। This is called left hand limit C minus H, because हम एच का सहारा ले रहे हैं तो यहाँ पे लिमिट वर्ड यूज होगा। So L H L is what? L H L is equals to f of C minus H. इसको ये भी लिखा जाता है, इसको ये भी लिखते हैं बेटा limit x tends to C के पीछे फ़ंक्शन की वैल्यू एस्टिमेट करना, इसको ये भी बोलते हैं हम। और देखो बेटा ध्यान से, सी के जस्ट पीछे c माइनस एच पर फ़ंक्शन एक वैल्यू दे रहा है एंड इस पर जो आउटपुट है बेटा देखो it is k one. Yes और no? K one. We can suppose here the output is k1. Now we are taking this point c plus h. C plus h पर बेटा फ़ंक्शन ऊपर चला गया एकदम से और इस पर वैल्यू क्या मिल रही है बेटा? K2 मिल रही है। Yes और no? So RHL estimated limit at C plus h, it is also called C plus h, or you can say limit x tends to.
Limit x tends to c plus value function की एफ एक्स पे क्या मिल रही है बेटा? के टू। और क्लियर दिख रहा है कि K one is not equal to K two, और you can say कि L H L left hand limit is not equal to right hand limit. मतलब दोनों फ्रेंड ही आपकी अलग-अलग जवाब दे रही हैं। एक ने कहा सी पर कौन बैठा था, तो एक ने कहा आस्था बैठी थी, और एक ने कहा प्रतिमा बैठी थी। सी की तो बारी ही नहीं आई पूछने की, सी तो खैर अब, अभी पूछा नहीं सी से अपन ने, मगर दोनों ने अलग-अलग जवाब दे दिया। मतलब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है, और जब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है तो कंटिन्यूटी का सवाल ही नहीं उठता। समझ में आ गया? तो क्या बना कंसेप्ट बेटा? If limit does not exist, if limit does not exist then function is discontinuous. ठीक है बेटा, अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो फंक्शन 100% डिसकंटिन्यूअस होगा, क्योंकि दोनों फ्रेंड ही कह रही हैं कि यहाँ पे कोई दूसरी आई थी, यहाँ पे कोई दूसरी आई थी। क्लियर बेटा? तो एक केस तो ये होगा डिसकंटिन्यूटी का। पहला कंटिन्यूटी के लिए केवल एक ही चीज बताई मैंने, बट डिसकंटिन्यूटी के लिए मैंने दो चीजें बता दी। क्लियर? अब एक और चीज है डिसकंटिन्यूटी के लिए, जो दूसरी चीज है, ये देखिए क्या सीन बन रहा है यहाँ पे। This is x, this is y output, it is also called function of x y output. Okay, now we have a graph, typical graph. ये लीजिए जी। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है इस ग्राफ में, बड़ा मजेदार ग्राफ है। ये पॉइंट है बेटा जिस पर हमको एग्जामिनेशन करना है अपनी कंटिन्यूटी का। तो अब यहाँ पे मैं बोलूंगा सी के जस्ट पहले फंक्शन की value, so the point here just before c you can consider c minus h, and after c this is c plus h. Okay beta, now we having the point just before the c is c minus h. So if I estimate the limit just before the point c minus h is also called left hand limit. Suppose we have a value at this point is, uh, it is lies somewhat here on the y-axis. We can suppose it is k. Yes or no beta? Now f c plus h, c के जस्ट आगे देखो सेम लेवल पे है बेटा, देखो बिल्कुल सेम लेवल पे है, तो यहाँ पे भी आपको जो वैल्यू मिलेगी k ही मिलेगी। देख पाई बेटा आप?
हाँ मैंने जूम कर दिया बेटा, दोनों के मिल रही है वैल्यू, एक यहाँ पे भी है एक यहाँ पे भी है। देखो मैं व्हाइट कलर से मार्क करता हूँ, यस, दोनों का लेवल सेम है, यस और नो? हम्म, मतलब मैंने दोनों सहेलियों से पूछा आजू बाजू वाली से कि कल कौन आया था, तो उन्होंने बोला sanchari आई थी दोनों केसेस में। C plus H, C minus H, here R H L, right hand limit is equals to K. Clear? But मैंने खुद sanchari से पूछा कि सर क्यों sanchari, इस पॉइंट पे कल कौन बैठा था, तो उसने कहा सर मैं तो एब्सेंट थी, मतलब नॉट डिफाइंड। लो, तो दोनों ने तो कह दिया कि सर इसकी वैल्यू यहाँ पे थी, बट ये कह रही है कि मेरी वैल्यू वहाँ पे थी नहीं, कल मैं यहाँ आई नहीं थी, I was absent. तो इसका मतलब लिमिट एग्जिस्ट होने के बाद भी फंक्शन क्या होगा यहाँ पे, डिसकंटिन्यूअस होगा। क्लियर? सो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, left hand limit F C minus H is equal to right hand limit F C plus H. मतलब इन दोनों को देख के समझ में आ रहा है कि लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है, limit exist but this is not equal to function की value at the point C. इसका मतलब क्या है, the function is not continuous. किसकी वजह से? खुद आपकी वजह से, क्योंकि आपने कह दिया कि हम नहीं आए थे। ओके, या आप नहीं आए थे, या आप कोई अलग वैल्यू बता रहे हैं, है ना। तो अगर ये दोनों लिमिट तो एग्जिस्ट कर रही है बट बट पॉइंट के इक्वल नहीं है उस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू के, so f x is discontinuous at x equals to what point here, c, x equal to c पर क्या होगा बेटा, डिसकंटिन्यूअस होगा। ठीक है, तो आपने देखा कि कंटिन्यूटी के केवल एक ही मीनिंग है कि फंक्शन की वैल्यू अगर कंटिन्यूअस है तो मतलब उस पर left hand limit, right hand limit और उस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू तीनों इक्वल होनी चाहिए। In only that case your function is suppose to be continuous, otherwise it is not. चलिए तो इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं, सीधे आते हैं हम अपनी बुक पे। अब बेटा आप पीडीएफ ओपन करिए और सीधे हम बुक पे आते हैं। देखिए आपने यहाँ पे एक डाउट पूछा है, आपने कहा है कि सर मान लीजिए कि लेफ्ट हैंड लिमिट जो है वो फंक्शन के इक्वल है, मींस आप कहना चाह रहे हैं कि किसी पॉइंट पर f of c minus h is equal to function की value at c and f of c plus h is equal to f at c. ऐसा कैसे हो सकता है बेटा कि फंक्शन के इक्वल हो जाए और आपस में इक्वल ना हो? अगर वो एक किसी पॉइंट के इक्वल हैं तो उनको तो आपस में भी इक्वल होना पड़ेगा ना बेटा।
Yes sir.
हाँ तो अगर वो फ़ंक्शन के इक्वल दोनों आ रही है मतलब आपस में भी इक्वल ही होंगे। क्लियर हुआ?
Yes sir.
तो वहाँ पे उनका लिमिट भी एग्जिस्ट करेगी और फ़ंक्शन भी कंटिन्यूअस होगा। क्लियर हो गया?
Yes sir.
हम्म तो एक चीज़ यहाँ पे याद रखिएगा कि अगर लिमिट एग्जिस्ट करती है तो फ़ंक्शन कंटिन्यूअस हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना?
Yes sir.
Function continuous हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। जैसे फ़र्स्ट आने वाला बच्चा, है ना, इंडिया टॉप कर सकता है, फ़र्स्ट डिवीज़न आने वाला बच्चा इंडिया टॉप कर सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। इस तरीके से अगर यदि लिमिट एग्जिस्ट है तो फ़ंक्शन कंटिन्यूअस हो सकता है। होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। अब जैसे यहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट कर रही थी ऊपर के केस में, मगर फ़ंक्शन की वैल्यू इक्वल नहीं थी, तो वहाँ पे फ़ंक्शन Discontinuous हो गया।
Yes sir.
बट यदि लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है, if limit does not exist, तो वो हंड्रेड परसेंट डिसकंटिन्यूअस होगा। ठीक है ना बेटा?
Yes sir.
हाँ, तो ये सारे कंसेप्ट थोड़े हैवी हैवी हैं। अभी न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस करेंगे तो बिल्कुल clear. If limit does not exist then function must be discontinuous, hundred and one percent है ना, मस्ट बी डिसकंटिन्यूअस।
Yes sir.
चलिए, तो आ, ये हमारे पास हो गई बातें। तो कंटिन्यूटी के एक ही रास्ते हैं, मगर डिसकंटिन्यूटी कई तरीकों से हो सकती है। एक फ्लो चार्ट में मैं आपको डिसकंटिन्यूटी बता देता हूँ कि किस किस तरीकों से डिसकंटिन्यूटी हो सकती है। तो डिसकंटिन्यूटी होने का पहला तरीका है लेफ़्ट हैंड लिमिट और right hand limit is not equal to left hand limit, F C minus H. पहली चीज लिमिट एग्जिस्ट ना करना,
Yes sir.
Limit does not exist, पहली चीज। दूसरी चीज, F of C plus H equal to F of C minus H, but it is not equal to function की वैल्यू सी पर। ये लो भाई, दूसरी चीज ये हो गया। तीसरी चीज, F of C plus H, F of C plus H is equal to F of C minus H, but F at C is not defined. ये एक नई चीज आपको लग रही होगी कि ये क्या है सर। तो जब क्वेश्चन कराऊँगा तब आपको दिखाऊँगा कि दोनों लिमिट तो एग्जिस्ट करेंगी, मगर फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, not defined.
ठीक है भाई?
Yes sir.
तो उस समय आपका क्या हो जाएगा फ़ंक्शन? आपका उस समय फ़ंक्शन जो हो जाएगा डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं, एक एग्जांपल देख लेते हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा। हमारे पास एक एग्जांपल है, हम एक फ़ंक्शन लेते हैं f x is equals to x square minus nine upon x minus three. हमें चेक करना है इस फ़ंक्शन की कंटिन्यूटी का स्टेटस क्या है, किस पॉइंट पर, at x equal to three. Question आपको खुद बोलेगा कि आपको किस पॉइंट पर इन्वेस्टिगेट करना है लिमिट, ठीक है।
Yes sir.
देखिए सबसे पहले मैं एफ ऑफ थ्री निकालता हूँ। F of three is equals to, तो थ्री का स्क्वायर माइनस नाइन यानी यहाँ three minus three, this is equals to zero by zero. बेटा याद रखिएगा जीरो बाई जीरो वन नहीं होता है, this is undefined.
Limit is not defined.
हाँ अनडिफाइंड, अनडिटर्मिनेट है बेटा ये, अनडिटर्मिनेट। तो ये नॉट डिफाइंड कह लो या अनडिटर्मिनेट कह लो, तो बात ही खत्म हो जाती है। तो यहीं पर समझ में आ गया। अब यदि मैं लिमिट निकालूं बेटा इस पर, तो मैं लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट अलग अलग ना निकाल करके मैं डायरेक्टली लिमिट निकालता हूं। Limit x tends to three पर x square minus nine x minus three. बेटा जब भी मैं ऐसा करता हूं एक्स टेंड्स टू थ्री, इसका मतलब मैं दोनों लिमिट्स एक साथ निकाल रहा हूं, लेफ्ट भी और राइट भी। clear?
Yes sir.
हाँ।
Yes sir.
अच्छा, आप ये जानना चाह रहे होगे कि सर हम अलग अलग लिमिट कब निकालेंगे? तो अलग अलग लिमिट जब निकालोगे बेटा जब आपको फंक्शन अलग अलग दिए रहेंगे। अब यहाँ पे एक ही फंक्शन है, क्लियर?
Yes sir.
अब एक ही फंक्शन में बिहेवियर तो बदलेगा नहीं, तो अलग अलग लिमिट निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है।
Yes sir.
चलिए तो लिमिट निकालते हैं यहाँ पे हम। तो एक्चुअली इसको थोड़ा और मैं लिख देता हूँ तो आपको और अच्छा बेटर समझ में आ जाए। Here limit x tends to three f x is equals to f of three plus h equal to f of three minus h. मतलब हम एक ही बार में लेफ्ट और राइट लिमिट निकालने की कोशिश कर रहे हैं। So limit x tends to three और फंक्शन की वैल्यू क्या है, x square minus nine upon x minus three. Okay, limit x tends to three, x square minus nine को हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का square upon x minus three. Limit x tends to three, ये हमको आज़ादी देता है, इसको हम बदल देंगे x plus three x minus three. Method number one, factorization method, याद आई बेटा आपको?
Yes sir.
Now three से एक्स माइनस थ्री से x minus three cancel, now x plus three आ गया फ़ंक्शन अंदर बना है x plus three और लिमिट x की वैल्यू थ्री है, पुट कर दीजिए। So three plus three equal to आ गया अपने पास में सिक्स। मतलब इस फ़ंक्शन की लिमिटिंग वैल्यू थ्री पर सिक्स आ रही है, मगर उस पॉइंट पर वैल्यू नहीं आ रही है। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो यदि देखा जाए इस फ़ंक्शन की तो आर एच एल भी कितनी बनेगी? सिक्स बनेगी। इस फ़ंक्शन की लेफ़्ट हैंड लिमिट भी कितनी बनेगी? सिक्स बनेगी। ओके, आर एच एल का मतलब F of three के जस्ट आगे वैल्यू, एल एच एल का मतलब थ्री के जस्ट पीछे वैल्यू।
Yes sir.
बट यदि आपसे मैंने बोला थ्री पर वैल्यू बताओ तो क्या हो गया? Not defined. Clear कि not clear?
Yes sir.
तो इन तीनों चीजों को देख करके ये फ़ंक्शन कैसा लग रहा है? डिसकंटिन्यूअस।
Discontinuous.
जी हाँ, so this function is discontinuous at x equal to three. यदि मैं इसका ग्राफ बनाऊँ तो कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ बनेगा, ठीक है ना, कुछ इस तरीके से एक्स स्क्वायर ऐसा समझ लो, ये इस तरीके से देखिए। तो यहाँ पर जो है एट द पॉइंट थ्री पर फ़ंक्शन की वैल्यू का पता नहीं है, मगर थ्री के पीछे और थ्री के आगे जो फ़ंक्शन की वैल्यू आ रही है वो छः आ रही है, सिक्स आ रही है। क्लियर बेटा?
Yes sir.
यदि थ्री के मैं आगे देखूँ तो भी लेवल हाइट कितनी है? सिक्स है। अगर मैं थ्री के पीछे देखूँ तो भी हाइट सिक्स की है, बट थ्री पर एक बड़ा सा एयर गैप है, कोई वैल्यू का अता पता नहीं है। देख लीजिए, देखिए आपको जूम करके दिखा दिया मैंने।
Yes sir.
यस, तो थ्री के आगे पीछे किसी प्रकार की वैल्यू का पता नहीं है, ओ, आगे पीछे पता है, थ्री पर पता नहीं है, तो ये फ़ंक्शन क्या हो गया? डिसकंटिन्यूअस हो गया।
Discontinuous.
चलिए, तो ये तो मैंने आपको बता दी डिसकंटिन्यूटी एट अ पॉइंट। अब आगे मैं बता रहा हूँ discontinuity in an given interval. अगला टॉपिक है discontinuity in any given interval. अगर आपको कोई इंटरवल दिया गया है, उस इंटरवल में आपको अपनी डिसकंटिन्यूटी डिफाइन करनी है, या ये कह लीजिए कि डिसकंटिन्यूटी ऑफ अ फ़ंक्शन पूरे तरीके से। एग्जाम्पल के लिए आपको कोई फ़ंक्शन दिया गया है f x equal to two x plus three. अब कहेगा बताओ कि ये फ़ंक्शन डिसकंटिन्यूअस है कि नहीं है। ये कैसी बात हुई भाई, आप हमें फ़ंक्शन दे रहे हो और आप इसकी बोल रहे हो कि डिसकंटिन्यूअस है कि नहीं। मतलब एक बच्चा पैदा हुआ और आपने किसी समय में जाके पूछा कि बताओ ये स्कूल गया है कि नहीं गया है? तो आप पहला सवाल करोगे, भाई साहब किस तारीख की बात बोल रहे हो आप स्कूल जाने की? तो उन्होंने कहा नहीं, हमारा सवाल तो यही है कि स्कूल गया है कि नहीं गया है। इसका मतलब जब से पैदा हुआ और जब से ख़त्म हुआ तब तक की आप बात कर रहे हो। तो अगर आपको कोई भी इंटरवल ना बोले, मतलब नेचुरली है वो उस फंक्शन के डोमेन की बात कर रहा है कि जहाँ से जहाँ तक वो फंक्शन फैला हुआ है वो तब की बात कर रहा है कि डोमेन कहाँ से कहाँ तक है। तो नेचुरली इसके जो क्वेश्चन आते हैं बेटा वो एल्जेब्रिक फंक्शन होते हैं। जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो वो क्वेश्चन होते हैं एल्जेब्रिक पॉलिनोमियल। तो एल्जेब्रिक पॉलिनोमियल की जो डोमेन होती है, आपने लास्ट ईयर पढ़ी है, what is domain? Minus infinity to plus infinity, it is also called all real number. ये जो होते हैं ऑल रियल नंबर, इसकी डोमेन ये हुआ करती है। बोलो क्लियर बेटा?
Yes sir.
तो जब भी आपको बोले कि इस फंक्शन की कंटिन्यूटी पता करो, तो इसका मतलब है आपसे बोला जा रहा है कि सारे रियल नंबर में आपको इसकी कंटिन्यूटी का पता लगाना है, ठीक है ना? इसका मतलब आपको ऑल रियल नंबर में इसकी कंटिन्यूटी का पता लगाना है, यदि आपको ऐसा बोला जाए तो।
Yes sir.
चलिए, यस, ये बात क्लियर हो गई आपको?
Yes sir.
अब देखते हैं कुछ क्वेश्चन, मगर उसके पहले अब आप कहेंगे कि सर ऐसे क्वेश्चन में हम कैसे पता लगाएँगे कंटिन्यूटी का कि हर पॉइंट पे ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो हम क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन के लिए, वो जब क्वेश्चन आएगा तब मैं आपको दिखाऊँगा कि इस क्वेश्चन के लिए हम किस तरीके से जवाब देंगे कि ये हर पॉइंट पर कंटिन्यूअस है कि नहीं है। क्योंकि यदि एज एन एग्जांपल मैं आपके सामने एक ग्राफ ले लूँ, एक फंक्शन है मेरे पास, ये y equal to x square, ये देखिए इसका ग्राफ ये होता है। अब आँखों से तो दिख रहा है कि भाई साहब ये ग्राफ कंटिन्यूअस है, ये देखिए y equal to x square, ये अपर माउथ पैराबोला का ग्राफ है, साफ दिख रहा है कि ये कंटिन्यूअस है। मगर आपको बोला गया है कि प्रूव करो कि ये कंटिन्यूअस है, तो आप क्या करेंगे, आप एक पॉइंट जज करने के लिए इसका ले लेंगे x equal to zero. क्या ले लेंगे बेटा? x equal to zero.
X equal to zero.
एक पॉइंट ले लेंगे x equal to ए, यहाँ पे x equal to a positive side में, मतलब x equal to a where a is greater than zero, मतलब पॉजिटिव साइड में एक पॉइंट ले लेंगे x equal to ए, और एक पॉइंट आप ले लेंगे नेगेटिव साइड में x equal to b where b is less than zero. समझ में आ गया बेटा?
Yes sir.
अब इन तीनों पॉइंट पर आप कंटिन्यूटी चेक करके दिखा देंगे कि लो भैया तुम हमसे पूछने चाह रहे हो ना पूरे फंक्शन के लिए, अब तुम्हारे पूरे फंक्शन की जिंदगी तो minus infinity to plus infinity है, ठीक है ना? क्योंकि तुम्हारा डोमेन जो है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है। तो एक काम करते हैं, एक पॉइंट हम पीछे की तरफ़ ले लेते हैं, तुम उसमें देख लो, एक पॉइंट आगे ले लेते हैं, तुम उसमें देख लो और एक ज़ीरो ले लेते हैं। अगर इन तीनों में फ़ंक्शन कंटिन्यूअस हो गया मतलब फ़ंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस होगा। बोले यस की नो?
Yes sir.
ठीक उसी प्रकार से कि जब आपको अपने कुकर का चावल पका हुआ देखना होता है कि पका है कि नहीं है तो आप एक चावल को उठा करके देख लेते हैं। देख लेते हैं ना?
Yes sir.
तो हम किसी एक पॉइंट को उठा के यहाँ पे देख लेंगे। चलिए आइए क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, prove that the function f x equal to five x minus three is continuous x equal to zero, x equal to minus three, x plus five. देखिए ऐसे क्वेश्चन को मैं टाइम पास क्वेश्चन कहता हूँ, ये फुल्ली टाइम पास क्वेश्चन है। ठीक है,
Yes sir.
देखिए ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो एक दो मार्क्स के आते हैं। तीन पॉइंट पर आपको कंटिन्यूटी चेक करनी है। वैसे लॉजिकली देखा जाए तो भैया f x equal to five x minus three ये एक स्ट्रेट लाइन है और स्ट्रेट लाइन हमेशा कंटिन्यूअस होती है। ज़ीरो पर भी कंटिन्यूअस होगी, आगे किस पे दिया है माइनस थ्री पे, तो यहाँ पे भी कंटिन्यूअस होगी और फाइव पे भी क्या होगी कंटिन्यूअस होगी, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन को आप बिना पेन उठाए ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, बट आपको इसके लॉजिक क्लियर करने के लिए मैं एक बार आपको इसको पूरा करके बता देता हूं कि एग्जाम में आप कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को।
Yes sir.
ठीक है,
Yes sir.
चलिए तो एग्जाम में इस क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे उसके लिए मैं आपको पूरा लॉजिक क्लियर करके आपको बता देता हूं। Here we have the question, prove that the function f x equal to five x minus three is continuous at x equal to zero. तो सबसे पहले हमारा इन्वेस्टिगेटिंग पॉइंट है x equal to zero. So start करेंगे क्वेश्चन की। We have given we have given f x equals to five x minus three. We have given f x equal to five x minus three. तो ज़ीरो पर चेक करना है तो सबसे पहले फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो पर निकाल लेता हूं। तो five into zero minus three this is equals to कितना आ गया बेटा माइनस थ्री। क्लियर?
Yes sir.
ये तो फंक्शन की उस पॉइंट पर वैल्यू आ गई। अब आजू बाजू वैल्यू निकालते हैं तो लिमिटिंग वैल्यू निकालते हैं। Now limit x tends to zero f x equals to, अब इसी में बेटा लेफ्ट इन्वॉल्व है और इसी में राइट इन्वॉल्व है, ठीक है ना। So this is limit x tends,
Yes sir. Sir paper में भी साथ में निकाल सकते हैं ऐसे?
मैं दोनों आपको बता रहा हूं बेटा, मैं दोनों आपको बता रहा हूं। पेपर में आप डायरेक्ट मत निकालिए, पेपर में आप अलग अलग निकालिए, क्योंकि आंसर शीट में दोनों अलग अलग दिए रहते हैं, है ना।
Yes sir.
तो देखिए limit x tends to zero, five x minus three is the function, so five into zero minus three, answer कितना आ गया? माइनस थ्री। मतलब x की ज़ीरो पर जो लिमिटिंग वैल्यू आ रही है, मतलब ज़ीरो के आगे और ज़ीरो के पीछे जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है माइनस थ्री। तो लिख सकते हैं since f of three is equal to, sorry zero लिखना था, f of zero is equals to limiting value of at zero of f x, so f x is continuous at x equal to zero. ठीक है, अब बेटा दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन काफी है। ठीक है,
Yes sir.
अब एक कंफ्यूजन रहता है बच्चों को कि सर आपने तो यहाँ पे लिमिट डायरेक्ट निकाल दी है। वो इसलिए निकाल दी है बेटा कि जब आपके पास एक ही फंक्शन रहता है, जैसे आप देखिए हो क्या रहा है एक्चुअली, इसमें बात क्या हो रही है यहाँ पे, वो उसको समझ लीजिए। ये देखिए, ये एक स्ट्रेट लाइन है। अब ये स्ट्रेट लाइन है, मान लीजिए ये पॉइंट है x equal to three. अब x equal to three के आगे ये जो पॉइंट बनेगा नीचे यहाँ पे, ये कहलाएगा थ्री प्लस एच। बोलो हाँ है ना?
Yes sir.
और ये पॉइंट कहलाएगा थ्री माइनस एच। अब मुझे बताइए कि आप चाहे right hand limit three plus h पे निकालो या left hand limit three minus h पे निकालो, एक ही फंक्शन है कि अलग अलग फंक्शन है? एक ही ग्राफ पे निकाल रहे हो कि अलग अलग ग्राफ पे निकाल रहे हो?
सर एक ही ग्राफ पे।
एक ही ग्राफ पे, तो सीधी बात है लिमिट की वैल्यू बदलनी नहीं है। मगर फिर भी यदि क्वेश्चन में आपको अलग अलग करना हो तो आप करके देख लीजिए, तसल्ली कर लीजिए। चलिए निकाल देता हूं मैं यहाँ पे अलग तरीके से यदि मैं निकालूंगा, R H L equal to क्या लिख लेगा बेटा, जीरो के आगे फंक्शन की value f of zero plus h. Clear बेटा?
Yes sir.
तो limit x tends to zero f of x, zero plus रहेगा बेटा क्योंकि जीरो के आगे। So limit x tends to zero f of x की वैल्यू कितनी है बेटा यहाँ पे बेटा, थ्री प्लस एक्स है ना, five x minus three, sorry five x minus three. अब यहाँ पे आपको x को क्या सपोज करना है, जीरो प्लस एच, तो लिखनी पड़ेगी एक line, let x equal to zero plus h. अगर x zero की तरफ जाएगा तो h भी कहाँ जाएगा बेटा, जीरो की तरफ। ये बनता है आपसे?
Yes sir.
हाँ, if x is tending towards zero then h is tending towards zero, क्योंकि अगर x variable है जो भाग करके जीरो की तरफ आएगा तो जो गैप होगा वो भी तो कम होता जाएगा। गैप कितना है, h, तो h भी जीरो की तरफ आएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, चेंज हो जाएगी लिमिट, पूरा पूरा क्वेश्चन h में आ जाएगा। Limit h tends to zero, five into zero plus h minus three, क्या बन गया बेटा ये? Limit h tends to zero, five h minus three, h की वैल्यू ज़ीरो पुट कर दो बेटा, कितना आ गया? Minus three. Clear?
Yes sir.
ये बन गया अपने पास right hand limit. Now left hand limit की बात करता हूँ, L H L equals to limit x tends to zero के पहले, क्योंकि हमारा जो पॉइंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन है वो जीरो है, जीरो के पहले लिमिट को इन्वेस्टिगेट करता हूँ। So limit x tends to zero minus and the function is here five x minus three. Let x equal to zero minus h, so put the value limit x tends to 0, uh, 5 0 minus h minus 3. One more thing, if x is tending towards 0 then h is also tending towards 0. Yes or no?
Yes sir.
हाँ, तो बेटा x अगर 0 की तरफ जा रहा है तो h भी 0 की तरफ जाएगा। पुट कर दिया यहाँ पे, सो कितना हो गया? Limit h tends to 0, 5 minus five h minus three, h की वैल्यू पूरे पुट कर दिया 0, तो कितना आ गया? माइनस थ्री। क्लियर बेटा?
Yes sir.
तो केवल एक दिखावा है, कोई मतलब नहीं है इस काम को करने का। अगर आपके पास एक सिंगल फंक्शन है तो आप सीधे डायरेक्टली इससे लिमिट निकाल दीजिए, ठीक ना। हाँ, अगर कोई चार मार्क्स का क्वेश्चन है, पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है तो मान सकते हैं वहाँ पे इतना बड़ा आपको करना पड़ेगा, ये आपके पास बहुत टाइम बच गया है तो चलिए कर दीजिए, ठीक ना।
Yes sir.
बाकी कोई मतलब नहीं होता है, लिमिट ऑलवेज आपको सेम निकलेगी।
Yes sir.
क्लियर?
Yes sir.
हाँ, बट यदि मान लीजिए कोई ऐसा क्वेश्चन आए कि फंक्शन का बिहेवियर बदल रहा है, तब भैया आपको अलग अलग लगाना पड़ेगा। जैसे ये देख लीजिए, ये आपके पास फंक्शन ये है, इस पॉइंट पे आपको लिमिट एस्टिमेट करनी है। ये देखिए, अब ये अपने पास पहला फंक्शन है y is equal to f one x और y is equals to f two x, दोनों अलग अलग दिख रहे हैं बेटा फंक्शन।
Yes sir.
ये एक स्ट्रेट लाइन है और एक ये है। अब ये c पॉइंट है। अब देखो बेटा c पॉइंट के जस्ट आगे क्या बनेगा? C प्लस एच। तो c प्लस एच किस पे ऑपरेट होगा बेटा? इस पे ऑपरेट होगा, एफ टू एक्स पे, है ना।
Yes sir.
और c के जस्ट पीछे क्या बनेगा बेटा? C minus H.
C minus H.
और c माइनस एच किस पे ऑपरेट होगा बेटा? C माइनस एच इस पे ऑपरेट होगा।
F one
तो अगर फंक्शन बदल रहे हैं तब तो आप लेफ्ट हैंड और राइट हैंड अलग अलग निकालने का आपके मतलब है, और वहां पे वो दोनों अलग अलग हो सकती हैं। बट जब सेम फंक्शन है तो क्या चेंज आएगा? नथिंग। तो देखिए यहाँ पे तो इन बच्चों ने डायरेक्ट कर दिया है, limit x tends to zero minus लिखा बस है और सीधे जीरो खिला दिया। ये लो minus three minus three, hence the function is continuous at x equal to zero. Clear?
Yes sir.
अगला ऑब्जर्वेशन पॉइंट क्या है बेटा? माइनस थ्री तो माइनस थ्री पर पहली वैल्यू निकाल ली बेटा माइनस एटीन और बाकी में x की जगह माइनस थ्री डाल दिया तो फाइव थ्री ज़ा minus fifteen minus three directly आ गया, कुछ पुट नहीं किया, सीधे लिख बस दिया है, बाकी वैल्यू वही पुट कर दी तो तीनों बार माइनस एटीन। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो ये दोनों को आप एक साथ भी कर सकते हैं, ओके? क्लियर ना?
Yes sir.
हाँ, क्योंकि लीनियर फ़ंक्शन में कोई दिक्कत नहीं होती, आप उसको डायरेक्टली पुट कर सकते हैं। यदि आप लिखेंगे इसको limit x tends to three five x minus three minus three बेटा सॉरी, तो ये हो जाएगा five into minus three minus three equal to minus eighteen. अब यही एल एच एल है और यही आर एच एल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बोलिए माइनस एटीन। ऐसे नेक्स्ट क्वेश्चन बन जाएगा बेटा।
Yes sir.
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number two, examine the continuity of the function two x square minus one x equal to. लियो भाई साहब, पॉलिनोमियल फंक्शन पॉइंट पर निकालना है, तो थ्री पर फंक्शन की वैल्यू आ गई सत्रह, थ्री पर लेफ्ट हैंड लिमिट, थ्री पर राइट हैंड लिमिट, तीनों इक्वल आ गए, मतलब ये कंटिन्यूअस हो गया। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
चलिए next question, examine the following function for continuity. अब x minus five, देखिए क्या पॉइंट दिया है कोई कि किस पॉइंट पे फाइंड करना है? नहीं दिया।
No sir.
तो मतलब पहला फंक्शन है x minus five, algebraic polynomial है, डोमेन कितनी होगी? Minus infinity to plus infinity. तो आप एक जनरल पॉइंट कोई ले लो, रियल नंबर के, वही कोई चावल पकाया आपने कुकर के अंदर, तो आपने एक चावल उठा लिया के, और उस पर आपने लेफ्ट हैंड लिमिट, उस पर आपने राइट हैंड लिमिट निकाल दी, तीनों पर वैल्यू सेम आ गई। बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
हम्म ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिमिलरली बिल्कुल वही करना है आपके पास में। F x equal to one upon x minus five, x five नहीं होना चाहिए, तो ठीक है हम फाइव छोड़ के बाकी कोई भी वैल्यू ले लेंगे। तो ये देखिए अपने पास डोमेन है, तो पाँच छोड़ के इधर की तरफ यानी पाँच से बड़े और पाँच से छोटे, ठीक है बेटा।
Yes sir.
तो कोई भी वैल्यू मैंने मान ली, के वैल्यू मान ली, और उस पर मैंने निकाली कंटिन्यूटी सेम आ रही है, तो कंटिन्यूअस हो गया। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
अगला given function x is not equal to minus five, तो लो इस पे हम चेक ही नहीं कर सकते, और देखा जाए तो बेटा इसी पे इसको डिसकंटिन्यूअस होना था, क्योंकि देखो डिनोमिनेटर एक्स प्लस फाइव है, तो x plus five equal to यदि जीरो करोगे तो x equal to minus five पे क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा नीचे वाला। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो इसने बचा लिया अपने आप को, इसने कह दिया कि x माइनस फाइव नहीं ले सकते हो, तो यदि x माइनस फाइव कह देता तो जानते हो ये क्वेश्चन क्या हो जाता, वो जो मैंने आपको एग्जाम्पल में करके बताया था एक अभी, ये वाला याद आया?
Yes sir.
Discontinuous वैसा हो जाता। ये देखिए, क्योंकि x minus three में थ्री माइनस थ्री ज़ीरो हो जाएगा। हो जाएगा ना?
Yes sir.
तो ऐसे वहाँ पे उसने अपने आप को बचा लिया। तो चलिए कोई नहीं, तुम हमें नहीं इस पॉइंट पे नहीं तो हम बाकी पे चेक कर लेते हैं। तो हम मान लेते हैं के कोई पॉइंट है माइनस फाइव को छोड़ करके। हमने निकाली सब पे वैल्यू। बोलो, पहले पुट करा कितनी आ गई? के माइनस फाइव। दूसरे पे भी के माइनस फाइव, तीसरे पे भी के माइनस फाइव। क्लियर बेटा?
Yes sir.
कोई दिक्कत है क्या?
No sir.
चलिए, अब <clears throat> फोर्थ क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे सीन पलटेगा। फोर्थ क्वेश्चन करवाता हूँ मैं आपको कि अगर आपके पास इस तरीके का कोई क्वेश्चन आ जाएगा तो आप कैसे करेंगे इसको। ये है f x equal to mod of x minus five. ये देखिए आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है f x equal to mod of x minus five. तो सबसे पहले आपको याद होगा कि मैंने आपको मॉड एक्स की डेफिनेशन पढ़ाई थी। So f x is equals to mod x कैसे ब्रेक होता है बेटा? Mod x equals to two things are there. It will break into the x whenever x is greater than 0. It will break into the 0 when x equal to 0. It will break into minus x whenever x is less than 0. Clear बेटा?
Yes sir.
ये मॉड x तीन पार्ट में ब्रेक होता था। सो, यहाँ पे अपने पास एफ एक्स इक्वल टू कितना है बेटा? Mod of x minus five. अभी आपको पहली बार बता रहा हूँ इसलिए इतने धीरे धीरे से बता रहा हूँ। जब आप सीख जाएँगे तो फुल रफ्तार से अपन करेंगे। फर्स्ट मॉड के अंदर की चीज वैसी की वैसी आ जाएगी तब जब अंदर वाली चीज ग्रेटर देन जीरो। मॉड के अंदर की चीज जीरो हो जाएगी जब अंदर वाली चीज इक्वल टू जीरो, और मॉड के अंदर की चीज नेगेटिव एक्स माइनस फाइव आएगी जब अंदर वाली चीज लेस देन जीरो। बिल्कुल ऊपर से मैंने मैच करके लिखा है, दिखा आपको कि नहीं दिखा?
Yes sir.
Okay, तो अब मैं इसको सिंप्लीफाई करता हूं, आप देखिए क्या होगा। F x equal to mod of x minus five, mod of x minus five equal to positive x minus five when बेटा फाइव इधर चला जाएगा, मतलब x greater than five. Clear बेटा?
Yes sir.
Zero when x equal to five and negative of x minus five when x less than five. तो तीन हमारे पास केस बन चुके हैं, एक x माइनस फाइव, एक x minus of x minus five और एक ज़ीरो। तीन पॉइंट हमारे पास आ चुके हैं। अब हमको फ़ंक्शन की कंटिन्यूटी चेक करनी है। यदि इसको ग्राफ बनाया जाए तो इस तरीके से बनेगा बेटा ग्राफ। हालाँकि आपको ग्राफ नहीं बनाना है, बट फिर भी मैं दिखा देता हूँ। देखिए पाँच पर फ़ंक्शन की वैल्यू ज़ीरो हो गई है, मतलब पाँच पर फ़ंक्शन एक्स एक्सिस को टच कर गया है। पाँच के आगे ये लाइन बनेगी, this is y equal to x minus five, और पाँच के पीछे ये लाइन बनेगी, this is equals to negative x minus five, जिसको आप फाइव माइनस एक्स भी लिख सकते हो। बोलो समझ में आया बेटा?
Yes sir.
एकदम क्लियर है ना अच्छे से? ये मॉड एक्स माइनस फाइव का ग्राफ बन गया। इसकी ग्राफ की जरूरत नहीं, मगर आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने दिखा दिया है। डन?
Yes sir.
कोई दिक्कत है क्या?
No sir.
चलिए ठीक है। अब हमें ग्राफ की कंटिन्यूटी चेक करनी है। कहाँ पर चेक करनी है? इसके डोमेन में। इसका डोमेन क्या होता है? Minus infinity to plus infinity.
Infinity.
ठीक है बेटा?
Yes sir.
अब ध्यान से देखिए, इसके डोमेन को हम तीन पार्ट में बांट सकते हैं। देखें तो जो हमारा डोमेन है, एक तो सबसे पहला इस पे जो डिस्प्यूटेड पॉइंट है वो फाइव है, क्योंकि फाइव पर फ़ंक्शन का नेचर चेंज हो रहा है। और बेटा जिस पॉइंट पर फ़ंक्शन का नेचर चेंज हो रहा है वहाँ पर आपको कंटिन्यूटी निकालनी ही निकालनी है, चेक करना ही करना है। इसके बाद थ्रू आउट नेचर सेम बना हुआ है आगे की तरफ, मतलब एक x greater than five और एक x less than five. Clear बेटा?
Yes sir.
मतलब हम तीन पॉइंट पे चेक कर सकते हैं, अपनी डोमेन के तीन पॉइंट पे चेक कर सकते हैं ग्राफ का फंक्शन नेचर, फंक्शन का नेचर। एक पाँच से कम कोई पॉइंट ले लेंगे, सपोज दिस इज बी. एक पाँच से ज्यादा पर कोई पॉइंट ले लेंगे, suppose this is A. Clear बेटा?
Yes sir.
तो एक हमको पाँच पे चेक करनी है, एक पाँच से कम पे चेक करनी है, एक पाँच से ज़्यादा पे चेक करनी है। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम चेक करते हैं फाइव पे, at x equal to five. Clear?
Yes sir.
At x equal to five, five पर हम चेक करते हैं। अब आपको मैं एक बार यहाँ पे फंक्शन फिर से लिखा देता हूँ, अभी तक आप भूल ना गए हों। Mod of x minus five equal to, यहाँ पे positive x minus five when x is greater than five, x equal to five पे जीरो है बेटा, X equal to five पे वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी and x less than five पे बेटा है आपकी पे वैल्यू जो फ़ंक्शन की है, वो है फाइव माइनस एक्स या negative five negative x minus five. समझ गए ना आप?
Yes sir.
उसी को मैंने फाइव माइनस एक्स लिख दिया है। क्लियर?
Yes sir.
Okay तो यहाँ पे x equal to five पर मैं चेक करता हूँ तो सबसे पहले f of five directly कितना आ जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। F of five equal to zero. Now R H L equal to right hand limit किस पर? फाइव पर, यानी फ़ंक्शन की वैल्यू फाइव प्लस एच, यानी फ़ंक्शन की वैल्यू फाइव के आगे। क्या बनेगी बेटा? Limit h tends to zero, ध्यान से देखना, limit h tends to zero f of five plus h रखेंगे हम। किसमें रखेंगे? फाइव से ज़्यादा वाले में। रखेंगे कि नहीं रखेंगे बोलो बेटा?
Yes sir.
तो फाइव से ज़्यादा वाले में क्या है? X minus five, x minus five है तो x equal to कितना हो जाता है? फाइव प्लस एच, क्योंकि x की जगह फाइव प्लस एच, तो ये बन जाएगा five plus h minus five. ये चीज़ क्लियर हुई कि नहीं हुई आपको?
Yes sir.
तो x के प्लेस पे five plus h minus five, five से फाइव कैंसिल, केवल h बन गया और h की जगह ज़ीरो, तो ये भी ज़ीरो हो गया। अब निकालते हैं हम L H L, L H L निकालते हैं। एल एच एल निकालेंगे किस पॉइंट पर? पाँच के पीछे, तो f of five minus h. तो पाँच के पीछे कौन सा फ़ंक्शन लगेगा बेटा? ये वाला, थर्ड वाला। तो limit h tends to zero, function का नाम क्या है? फाइव माइनस एक्स, तो फाइव माइनस एक्स की जगह पे कौन खेल रहा है? Five minus H, तो फाइव माइनस एच यहाँ पे वैल्यू पुट कर दी, तो limit h tends to zero five minus five plus h, five से फाइव कैंसिल, एच की वैल्यू ज़ीरो हो गई।
Five minus
तो देखा आपने, फ़ंक्शन की भी value zero, right hand limit भी ज़ीरो, लेफ़्ट हैंड लिमिट भी ज़ीरो, मतलब फ़ंक्शन जो है x equal to five पर कंटिन्यूअस है। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Yes. तो आपका जो फ़ंक्शन है x equal to five पर कंटिन्यूअस है। अब हम देखते हैं कहाँ कहाँ पर मैंने बोला था, पाँच पर चेक कर लिया, तो पाँच के आगे, पाँच के आगे, तो x greater than five के लिए मैंने एक पॉइंट मान लिया a। Hmm for x greater than five let x equal to a। ठीक है बेटा,
Yes sir.
तो ग्राफ से समझिए, मान लीजिए ये पॉइंट पाँच है और पाँच के आगे ये पूरा का पूरा फ़ंक्शन क्या मिल रहा है आपको? फाइव माइनस एक्स मिल रहा था कि नहीं मिल रहा था?
Yes sir.
F x equal to five minus x. अब आपने कोई पॉइंट ए सपोज कर लिया है जिस पर आपको कंटिन्यूटी चेक करनी है, ये पॉइंट है ए।
ठीक है, x equal to ए। तो मैं तीनों चीज निकालूंगा या दोनों चीज निकालूंगा, एक लिमिट भी निकालूंगा, एक वैल्यू निकालूंगा। तो सबसे पहले एफ ऑफ ए, फंक्शन की ए पर वैल्यू बोलो बेटा कितनी हो जाएगी, फाइव माइनस ए होगी कि नहीं होगी?
Yes sir.
क्योंकि x की जगह ए खेल रहा है तो five minus A, done.
Yes sir.
अब लिमिटिंग वैल्यू, लिमिट किस पर निकालनी है, ए पर निकालनी है। कौन सा फंक्शन ऑपरेट होगा, फाइव माइनस एक्स ऑपरेट होगा। तो वैल्यू पुट कर दो बेटा यहाँ पे, तो कितना आ गया, फाइव माइनस ए। तो देखिए फंक्शन की वैल्यू भी इक्वल है और लिमिटिंग वैल्यू भी क्या है, इक्वल है, है कि नहीं है?
Yes sir है।
मतलब फाइव के राइट साइड में ये फंक्शन थ्रू आउट कंटिन्यूअस है। समझ में आ गया?
Yes sir.
अब चलिए लेफ्ट साइड में निकाल लेते हैं। तो लेफ्ट साइड के लिए भी हम एक पॉइंट ले लेंगे, x equal to b suppose कर लेंगे, क्योंकि सब पे तो रखेंगे तो ज़िंदगी खत्म हो जाएगी, है ना। तो ये देखिए ये पाँच के लेफ्ट साइड है, तो पाँच के लेफ्ट साइड मैंने एक पॉइंट सपोज कर लिया बी। अच्छा, पाँच के लेफ्ट साइड का फंक्शन क्या है, minus of five minus x है, है ना,
Yes sir.
मतलब कि एक्स माइनस फाइव हो गया था। चलिए तो वैल्यू पुट करते हैं। नाउ यहाँ लिखेंगे for x less than five से a point x equal to b. X equal to b पे हमको अपनी लिमिट इन्वेस्टिगेट करनी है। So now f of b, तो b point पर फंक्शन की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, कितनी आएगी, x की जगह b माइनस फाइव। क्लियर ना?
Yes sir.
और अब लिमिटिंग वैल्यू निकालता हूँ। Now limit x tends to b f x, ठीक है ना। तो b कहाँ है, b पाँच के पीछे है, तो कौन सा फंक्शन अप्लाई होगा, limit x tends to b function apply होगा फाइव माइनस नहीं एक्स माइनस फाइव, सॉरी। हम्म उल्टा बोल गया क्या?
No sir, five minus x.
हम्म, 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 हाँ, फाइव माइनस एक्स ही दोनों में उल्टा कर गया मैं यहाँ पे, एक्स माइनस फाइव ऊपर था, ये देखिए गलत हो गया अपना। राइट साइड में एक्स माइनस फाइव चल रहा था, है ना बेटा?
Yes sir.
हाँ, तो ये चेंज हो जाएगा यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास में, एक्स सब चेंज करना पड़ेगा। क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे, ए माइनस फाइव, और यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, यहाँ पे था फाइव माइनस एक्स था, नहीं एक्स माइनस फाइव था राइट साइड में, तो एक्स माइनस फाइव, तो ये हो जाएगा ए माइनस फाइव।
A minus.
ठीक है बेटा?
Yes sir.
हाँ, ये मैं फंक्शन मैंने उल्टा लिख दिया था बस, और कुछ नहीं। अभी यहाँ लिखा तो अब मेरे को ध्यान में आया, यहाँ पे negative of x minus five था, This is negative of x minus five that is equal to five minus x ये बना था बेटा।
Yes sir.
तो इसको भी चेंज कर दो, ये भी हो जाएगा नेगेटिव ऑफ, ये भी हो जाएगा फाइव माइनस बी और ये फाइव माइनस एक्स है, तो ये कितना हो जाएगा बेटा फाइव माइनस बी। क्लियर कि not clear?
Yes sir.
तो आपको दिख रहा है, so f x f of b is equal to limit x tends to b f x, ठीक है ना।
Yes sir.
So f x जो है is continuous at all point, है ना, x लेस देन फाइव। मतलब ये कह रहा है कि x लेस देन फाइव के हर पॉइंट पर फंक्शन कंटिन्यूअस है। और यहाँ पर क्या साबित हो चुका है कि continuous at all point x greater than five. Yes कि नो?
Yes sir.
हम्म, तो ये ग्रेटर देन फाइव पे कंटिन्यूअस है हर जगह और ये लेस देन फाइव पे कंटिन्यूअस है हर जगह। इसका मतलब जो फंक्शन होगा पूरे इंटरवल में कंटिन्यूअस होगा और फाइव पे भी हो चुका है, हो चुका है ना फाइव पे।
Yes sir.
तो जब पाँच पे भी हो गया, पाँच के पीछे भी हो गया, पाँच के आगे भी हो गया, इसका मतलब our given function is continuous at each and every point of its domain. ठीक है बेटा,
Yes sir.
ये देखिए, तो ये कहाँ गया क्वेश्चन, ये देखिए, देखिए एक बनाया इसने k लेस देन फाइव के लिए, एक बनाया k इक्वल टू फाइव के लिए और एक बनाया k ग्रेटर देन फाइव के लिए, ठीक है ना।
Yes sir.
हाँ, तो k इक्वल टू फाइव पर सबसे पहले मैंने चेक करी limit, left hand limit, right hand limit, function की वैल्यू तीनों की कितनी आ गई थी, जीरो आ गई थी। इन्होंने तो सॉल्व भी नहीं किया बेचारों ने, सीधे बस इक्वल करके दिखा दिया, कहीं पर जीरो का नामो निशान नहीं दिखाई दे रहा है। क्लियर?
Yes sir.
हाँ, तो हम तीनों पे चेक करेंगे, पाँच पे भी चेक करेंगे, तो पाँच पर वैल्यू फाइव माइनस फाइव कितनी आएगी, जीरो आएगी। ठीक है बेटा,
Yes sir.
हाँ, तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, prove that the function f x equal to x to the power n is continuous at x equal to n where n is any positive integer. वाह भाई, तो n कोई पॉजिटिव इंटीजर है हमारे पास, तो वही करेंगे बेटा। सबसे पहले x की जगह n रख देंगे तो क्या आ जाएगा, n की पावर n आ जाएगा। बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
और फिर लिमिट निकाल लेंगे बेटा, तो लिमिट निकालने पर भी n की पावर n ही आ गया। ये देखो डायरेक्ट कर दिया है यहाँ पर इन लोगों ने, कर दिया ना बेटा।
Yes sir.
अच्छा, अब इसको डायरेक्ट ही आ, करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप अगर आप यहाँ पे x equal to n plus h लेते हो तो फ़ंक्शन में जब पुट करोगे, लिमिट निकालोगे, फ़ंक्शन में पुट करोगे तो n plus H की पावर n बनेगा और पावर n का फॉर्मूला फिर बाइनोमियल थ्योरम से चला जाएगा, बहुत तगड़ा, है ना?
Yes sir.
तो उतना कौन फंसे, सीधे ये कर देना। डन।
Yes sir.
चलिए, तो ये हो गया। अब इसके बाद देखिए, the function defined by f x equal to x, x less than one and five x greater than, देखो वाह बहुत अच्छा फ़ंक्शन है। अब कह रहा है ये फ़ंक्शन कि ये फ़ंक्शन तीन पॉइंट पे इसने कंटिन्यूटी पूछी है, ज़ीरो पर, वन पर, टू पर। कंसेप्ट को समझने के लिए क्वेश्चन अच्छा है ये। देखिए इसको कैसे करते हैं। Is a function defined by fx equal to x for x is less than or equal to 1। मतलब वन और वन से कम के लिए फ़ंक्शन की वैल्यू x है। जरा देखा जाए फ़ंक्शन को बना करके, वन और वन से कम के लिए फ़ंक्शन की वैल्यू x के इक्वल है, ठीक है, f x equal to x या y equal to x, तो ये y है। तो देखिए वन से कम के लिए मतलब सारी निगेटिव वैल्यू के लिए और वन तक के लिए फ़ंक्शन की वैल्यू x के इक्वल है। बेटा ये किसका ग्राफ होता है, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, y इक्वल टू एक्स का। क्लियर है बेटा?
Yes sir.
Okay, ये हो गया। और वन से जितनी भी बड़ी वैल्यू है उन सब के लिए फ़ंक्शन की वैल्यू आ रही है फाइव। सटाक शक्तिमान बन गया ये ग्राफ तो। ये देखिए, मतलब वन से बड़ी वैल्यू के लिए सबके लिए एक ही आंसर है फाइव। ग्राफ से दिख गया होगा बेटा आपको कि ये फ़ंक्शन वन पर डिसकंटिन्यूअस है। दिख गया कि नहीं दिख गया?
Yes sir.
देखिए, क्योंकि वन पर इसकी वैल्यू वन आएगी, इस पॉइंट पर इसकी वैल्यू वन आएगी, मतलब लेफ़्ट हैंड लिमिट और फ़ंक्शन की वैल्यू वन आ जाएगी, मगर वन के आगे one plus h just value आ जाएगी फाइव। आएगी कि नहीं आएगी?
Yes sir.
हम्म, इसलिए ये डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। चलिए तो बारी बारी से मैं चेक करता हूँ। सबसे पहले मैं ज़ीरो पे चेक करूँगा कि फ़ंक्शन अपना जो है ज़ीरो पे कंटिन्यूअस है या नहीं है। तो at x equal to zero बेटा सबसे पहले मैं एफ ज़ीरो निकालूँगा। तो बेटा sanchari ये बताओ कि एफ ज़ीरो मेरे को कौन देगा, ऊपर वाला फ़ंक्शन देगा लेस देन वन वाला कि ग्रेटर देन वन वाला?
Sir less than one.
Less than one वाला, बिल्कुल सही। तो f of zero less than one पे फ़ंक्शन क्या है? X है। तो एफ़ ऑफ़ ज़ीरो कितना आ जाएगा? X। और x अपना ज़ीरो है तो आंसर कितना आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा। ये देख लो, ज़ीरो पर वैल्यू ज़ीरो है, है कि नहीं है?
Sir.
अब राइट हैंड लिमिट निकाल लेता हूँ, f of zero plus h equal to, तो ज़ीरो के जस्ट आगे कौन सा फ़ंक्शन है बेटा? यही वाला, क्योंकि वन से बड़े में फ़ंक्शन बदल रहा है, वन से छोटे में तो ज़ीरो आ जाएगा ना,
Yes sir.
तो ज़ीरो के आगे भी तो यही लगेगा x। क्लियर कि not clear?
Clear sir.
तो x की जगह क्या आ जाएगा बेटा हमारा? ज़ीरो प्लस एच। ये क्या चल रही है? राइट हैंड लिमिट ज़ीरो पर। क्लियर?
Yes sir.
और क्या लिखा जाता है इस समय? Limit h tends to zero लिखा जाता है। तो h tends to zero, zero plus h, तो zero plus zero equal to zero आ जाएगा। क्लियर कि not clear?
Clear sir.
अब ज़ीरो के पीछे निकाल देता हूँ, f of zero minus h equal to limit h tends to zero. बोलो ज़ीरो के पीछे कौन सा फ़ंक्शन लगेगा, वन से बड़ा या वन से छोटा?
वन से छोटा।
वही फ़ंक्शन। तो फिर से भैया ज़ीरो माइनस एच, तो zero minus zero equal to zero. तो देखो ज़ीरो पर कंटिन्यूअस है कि नहीं है?
सर कंटिन्यूअस है।
है तो लिखेंगे since f of zero plus h equal to f of zero minus h equal to f of zero, so f x is continuous at x equal to zero. Clear बेटा?
Yes sir.
अब वन पे निकालते हैं। Now for x equal to one, सबसे पहले एफ़ वन निकालता हूँ। तो देखो बेटा वन पे इक्वालिटी कहाँ पे लगी है? ये दिख रही है इक्वालिटी वन पे, दिख रही है कि नहीं दिख रही है?
Yes sir.
तो वन पे फ़ंक्शन की वैल्यू क्या है? एक्स। मतलब जो एक्स है जो आप ले रहे हो इनपुट, वही आपका आउटपुट है। तो इनपुट हमारा वन है, तो यहाँ पे आउटपुट कितना आ जाएगा? वन ही आ जाएगा। Clear?
Yes sir.
Now second L H L equal to f of one minus h equal to limit h tends to zero is होता है, और फ़ंक्शन में वन माइनस एच रखेंगे तो वन से कम का फ़ंक्शन कौन सा है? बोलो बेटा।
Sir first function.
First function, first function one से कम का है और इसकी वैल्यू क्या है? एक्स है, है ना?
Yes sir.
और एक्स की जगह हमें क्या पुट करना है? ये इनपुट है हमारे एक्स की जगह, तो क्या बन जाएगा? Limit h tends to zero one minus h. तो हमने वैल्यू पुट कर दी, एच की जगह ज़ीरो आ गया, तो one minus zero equal to one. तो देखो फ़ंक्शन की वैल्यू आ गई बराबर और लेफ़्ट हैंड लिमिट बराबर आ गई। क्लियर कि not clear?
Clear sir.
अब इसके आगे हम आर एच एल निकालते हैं। This is R H L equal to f of one plus h. Function की वन के आगे वैल्यू, तो limit h tends to zero हो जाएगा। मैं फंक्शन पुट कर रहा हूँ, बताइए वन के आगे कौन सा फंक्शन अप्लाई होगा, ऊपर वाला कि नीचे वाला? नीचे वाला। वन के आगे आपको वैल्यू कितनी मिल रही है? फाइव मिल रही है, और five is a constant value, तो इसका कोई कुछ नहीं कर सकता है। Okay, five is a constant value, इसका कोई कुछ नहीं कर पाएगा, तो सीधे सीधे आंसर आ जाएगा फाइव। तो आप देख रहे हैं कि एल एच एल, या ये कह लीजिए कि फंक्शन की वैल्यू किस पॉइंट पर, वन पर, is equals to f of one minus h that is not equal to f of one plus h. आपने देखा ग्राफ में, देखिए वन के जस्ट पीछे फंक्शन की वैल्यू वन थी, है ना बेटा, और वन पर भी वन थी, बोलो यस और नो। बट वन के जस्ट आगे फंक्शन एकदम से जंप करके वैल्यू फाइव को मेंटेन कर लेता है। मतलब आप इस ग्राफ को बिना पेन उठाए नहीं बना सकते हो, यस और नो। आपको पेन उठाना पड़ेगा। ये देखिए जब आप यहाँ से यहाँ कूदेंगे तो आपको पेन उठाना ही पड़ेगा, इसलिए फंक्शन आपका डिसकंटिन्यूअस है। So f x is discontinuous at x equals to one. Clear हो गया? ओके, नेक्स्ट पॉइंट आपसे पूछा गया है x equal to two. So simple, अब टू यहाँ पे बैठा होगा बेटा, बैठा होगा कि नहीं बैठा होगा? अब ध्यान से देखो, अगर आप टू पर निकालोगे तो x greater than one apply होगा, तो एफ ऑफ टू भी कितना निकलेगा, फाइव निकलेगा ना। F of two minus h भी कितना निकलेगा, five. So we have f of two भी निकलेगा five, f of two minus h भी क्या निकलेगा, दो से पहले भी वैल्यू फाइव ही आएगी और दो के बाद भी कितनी आएगी, फाइव ही आएगी। तो इसलिए भैया ये क्या है, कंटिन्यूअस है। F x is continuous at x equal to two. Clear Sanchari, done एकदम। तो ये रही बेटा आज की कंटिन्यूटी की क्लास, ठीक है ना। इसका क्लास का फुल वीडियो आपको दस मिनट में आपके उस पर उपलब्ध हो जाएगा। और चलिए अब करना है अपन को प्रैक्टिस, ठीक है। तो अब आप कंटिन्यूअसली प्रैक्टिस करिए। हम्म।